नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं The Nagari News और मैं हूं आप सभी के साथ मनोरमा। देखिए, इस वक्त हम आए हैं यहाँ पे जयपुर की इस मंडी में, इस मंडी में जहाँ पे सब्जियों का अंबार होता है। लेकिन अब हम बात करें यहाँ पे कि महंगाई का जो दौर यहाँ पे चल रहा है और सावन का और महंगाई का जो कनेक्शन यहाँ पे है उसकी तो हम बात ही क्या करें। सावन आता है, बारिश होती है, बारिश होते ही यहाँ पे महंगाई हो जाती है। अब महंगाई इतनी बढ़ चुकी है कि आम जनता के लिए तो ये बड़ा चिंता का विषय बन चुका है, खासकर महिलाओं के लिए यहाँ पे ये बड़ा चिंता का विषय है कि आखिर बनाए तो बनाए क्या, खाए तो खाए क्या। देखिए, महिलाओं के लिए हर रोज यहाँ पे एक चिंता का विषय होता है कि आखिर किस चीज़ की सब्जी बनाए, क्या सब्जी बनाए, क्या किसी को पसंद आएगी या नहीं आएगी। अब ऐसे में सब्जियों के दाम यहाँ पे इतने बढ़ चुके हैं कि अब क्या ही बात करें, इतने सब्जियों के दाम तो आसमान छू गए हैं। और साथ बात करें फ्रूट्स की तो फ्रूट्स के दाम तो इतने बढ़ चुके हैं। अब सेब की हम बात करें तो अब सेब को हमें जी लगा के हमें बोलना पड़ेगा क्योंकि सेब के भाव बहुत बढ़ चुके हैं। अब साथ ही अगर हम ये बोले कि आपको सब्जियों के दाम जो इतने बढ़ चुके हैं, देखिए अब आवक कम है और लागत ज़्यादा है, तो ऐसे में तो आम जनता के लिए तो बड़ा चिंता का विषय बन गया है और साथ साथ दुकानदारों के लिए भी चिंता का विषय है क्योंकि उनके पास सब्जियां कम आ रही है लेकिन लागत ज़्यादा है, ऐसे में तो खरीदार भी कम आ रहे हैं। तो हम उनसे उनकी जानते हैं आखिर क्या उनके इस पे विचार है। भैया, क्या टिंडे क्या भाव है?
टिंडे अस्सी रुपये चल रहे हैं।
अस्सी रुपए किलो। अच्छा, तो ऐसे में अभी इतनी महंगाई बढ़ चुकी है, ऐसे में आप क्या कहेंगे? एक दुकान आ, मतलब खरीदार आते हैं आपके पास?
आते हैं।
अभी क्या पहले से ज्यादा खरीदारी हो रही थी या अब लोग सब्जियां कम खरीदना?
कुछ मौसम का फर्क पड़ रहा है, कुछ महंगाई का फर्क पड़ रहा है। महंगाई भी ज़्यादा है, फिर मौसम भी थोड़ा ऐसा चल रहा है अभी तो कुछ।
क्या कहना चाहेंगे, अब इतनी महंगाई बढ़ गई है इस पे?
अब इसमें तो अपन क्या किया, किसान को बोलते हैं, किसान बोलता है कि माल है ही नहीं खेतों में, पानी भरा हुआ है, माल पैदावारी नहीं हो रही इस टाइम, ऐसे बोलता है किसान।
मेन कारण आप किसको मानते हैं इसका?
जी,
महंगाई बढ़ने का मेन कारण क्या हो सकता है?
जब माल कम हो जाता है तो महंगा हो जाता है और माल ज़्यादा आता है तो सस्ता हो जाता है। अभी इस मौसम में तो महंगी रहती है हर चीज़, क्यों आधा माल आधा माल वेस्ट हो जाता है, ख़राब निकल जाता है, ख़राब हो जाता है तो फेंकते हैं ना, तो एडजस्ट इसी, इसी में होता है वो।
देखिए, अब बारिश का समय है, बारिश में तो हर साल महंगी होती है सब्जियां, क्योंकि कहा जाता है कि किसानों की फसल यहाँ पे वेस्ट हो जाती है, बर्बाद हो जाती है, इसके चलते यहाँ पे सब्जियाँ बहुत महंगी हो जाती है।
महंगी
तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आम जनता को भी फेस करनी पड़ती है चीजें और दुकानदार को भी फेस करनी पड़ती है, तो आपको भी नुकसान तो हुआ ही होगा।
महंगी हो जाती है, दोनों को भोगते हैं। नुकसान तो काफ़ी होता है ना, माल ख़राब हो जाता है, दागी होता है, बरसात का टाइम है, बहुत नुकसान होता है।
भैया, अभी महंगाई का बहुत ज़्यादा समय हो गया है, ऐसे में क्या कुछ परेशानियों का सामना आप लोगों को करना पड़ रहा है?
क्या करें मैडम, सैलरी तो हम लोग का बढ़ नहीं रहे और महंगाई बढ़ते जा रहा है, क्या कर सकते हैं, खाना तो जरूरी है।
क्या ऐसे में तो आम जनता का बजट तो पूरा बिगड़ सा गया है, तो ऐसे में आप कैसे क्या कुछ मैनेज कर पा रहे हैं, कैसे क्या संभाल पा रहे हैं?
बिल्कुल मैडम, क्या करें, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी है, क्या कर सकते हैं।
मजबूरी का नाम महात्मा गांधी है।
देखिए आम जनता देखिए खुद कह रही है कि हमारी सैलरी कम है और यहाँ पे हमें महंगाई इतनी बढ़ चुकी है और सैलरी इतनी कम है कि हमें इतना पैसे भरने पड़ रहे हैं। अब हम दुकानदारों से हम बात करते हैं कि क्या कुछ उनको यहाँ पे आ, आ, क्या उनकी पहले से क्या उनको फर्क आया है उनकी कमाई में या उनकी दुकानदारी में। बस इतनी ज़्यादा महंगाई बढ़ चुकी है इतनी, लेकिन आपको पहले से क्या फर्क पड़ा है अभी इसमें?
पहले से तो सर क्या नाम अब कम हो गया भाव, माल के ऊपर होती, माल ज़्यादा आता है हम लोगों को कम मिलता है, और जब माल कम आता है तो महंगा मिलता है, तो महंगा देते हैं। अब तो भाव बहुत कम हो गया, चालीस रुपए किलो बिक रहा है।
अभी आते खरीदार ज्यादा आते हैं या कम हो गए हैं?
खरीदारी तो कम चल रही है बारिश की वजह से, सुबह से बारिश हो रही है ना, तो गिराकी नहीं है, सुन पड़ी हुई देखो आप पूरी मंडी में।
महंगाई से क्या फर्क पड़ा है इसमें?
महंगाई से तो फर्क तो पड़ता था, दो किलो की जगह कोई आप आधे किलो ही लेता है, एक किलो लेता है, कम लेता है, लेता है कम लेता है, ये है सस्ते में तो ये है।
देखिए यहाँ पे दुकानदारों ने भी अपनी परेशानी यहाँ पे जाया की है कि किस तरह से वो यहाँ पे परेशान हो रहे हैं सभी चीज़ों से, किस तरह से यहाँ पे भाव बढ़ गए हैं। साथ ही हम बात करें फ्रूट्स की, अब तो फ्रूट्स में सेब जो है, सेब के तो भाव बढ़ चुके हैं। अब हमें सेब को भी जी लगा के हमें बात करनी पड़ेगी, सेब इतने महंगे हो चुके हैं। आइए हम इनसे पूछते हैं कि सेब के क्या दाम यहाँ पे है। भैया अभी सेब क्या भाव चल रहे हैं?
टू हंड्रेड, दो सौ रुपये किलो।
देखिए सेब खरीदना दो सौ रुपए किलो यहाँ पे सेब हो रहे हैं। अब हमें सेब को भी यहाँ पे जी लगा के हमें सेब की बात करनी पड़ेगी क्योंकि अब सेब के भी भाव बढ़ चुके हैं। उसके अलावा यहाँ पे और भी फ्रूट्स हैं, अनार यहाँ पे है, अनार भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा, अनार के भी भाव बढ़ चुके हैं। सभी फ्रूट्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा महंगे हैं। ऐसे में आम जनता को बहुत परेशानी हो रही है कि आखिर खाए तो खाए क्या और जाए तो जाए कहाँ।
आएगा मंगोड़ी की सब्जी बनाएगा, दही फ्राई बनाएगा। यह सब पैसे वाले आते हैं। अस्सी रुपये किलो टमाटर हो रहा है, गरीब आदमी लेगा क्या? गरीब की औकात नहीं। चालीस रुपये किलो आलू है, पचास रुपये किलो प्याज है, अस्सी के पाव भर लहसुन है, कौन लेगा? गरीब आदमी लेगा। केरी सौ रुपये किलो है, अदरक दो सौ रुपये किलो है। गरीब आदमी चाय में डाल ही नहीं रहा बेचारा, क्या करेगा? सब पैसे वाले के काम है, गरीब तो मर रहा है बेचारा। और लोग बात कहते हैं महंगाई घटाओ, महंगाई घटाओ, कहाँ घट रही है? गरीब तो ऐसे मर रहा है। किसान माल लाता है तो उसके पैसे मन ही नहीं रहे, आधा तो गाड़ी में सड़ जाता है यहाँ लाते लाते ही। वो कुछ उम्मीद करके आता है किसान पैसा कमाएंगे, गाड़ी में कैरेटें सड़ जाती है उसकी। मेन कारण ये है बारिश की वजह से। अभी अपन ने माल तोड़ा, गाड़ी में लोड किया तो बारिश में से पाल खुला रह गया तो भीग गया तो कैरेटें सड़ जाती हैं। यहाँ पहुँचते पहुँचते तो बीस परसेंट ही माल आता है मंडी, तो आता है तो फिर तेज़ी होती है उसमें। तेज़ी में तो वही खरीदेगा जिसके पास पैसा है, गरीब आदमी थोड़ी खरीदारी करेगा। अभी जैसे हमने अस्सी रुपये किलो तोरी लाई तो ये बिकी नहीं रही है, इसको हम सौ रुपये बेच रहे हैं, ये नहीं बिकेगी। जिसके पास बजट है वो ले जाएगा, गरीब आदमी देख के चल जाएगा। सब पैसे वाले की कहानी है।
सब्जी के अलावा बाकी बहुत महंगाई हो रही है।
महंगाई तो अब देखो ऐसे सब भ्रष्टाचार है, आप भी जानते हो। कौन सुनता है भी, गरीब आदमी बेचारा फंस जाता है, कोई निकलवाएगा क्या उसको? कोई नहीं निकलवाएगा, सब पैसे वाले की कहानी है। फिर अस्पताल में चल जाओ, अब गरीब का बच्चा भी बीमार हो गया तो उसको कोई नहीं देखेगा, पैसे वाले को तुरंत कार्रवाई हो जाती है, वो मर ही जाता है तड़प तड़प के, कोई बचाता है क्या उसको? डॉक्टर ध्यान ही नहीं देता भाई, देख रहे हैं तो सब पैसे वाले की माया है। मंडी में भी सौ दो सौ रुपये किलो धनिया है, आप ले जाओगे क्या गरीब आदमी? पचास रुपए की गड्डी है एक। सब महंगाई का मामला है।
देखिए प्याज लहसुन तो ऐसी चीज है जो हर सब्जी में काम आता है। अब हमसे दाम पूछते हैं क्या दाम है भैया, प्याज और लहसुन के क्या दाम?
आलू सौ का तीन है, प्याज है सौ का दो किलो।
लहसुन क्या चल रहा है?
लहसुन लहसुन है, लहसुन दो सौ बीस, दो सौ।
तो देखिए अब जैसे रोजाना जो चीजें काम आती है, डेली यूज में जो चीजें काम आ रही है, ऐसे में तो ये बड़ा चिंता का विषय हो जाएगा आम जनता के लिए, खासकर लोगों के घर का बजट बिगड़ चुका है, किस तरह से वो इन सब चीजों को मैनेज कर पाएंगे, ये बड़ा चिंता का विषय है कि महंगाई इतनी बढ़ती जाएगी तो आखिर कैसे लोग इस चीज को मैनेज कर पाएंगे। दिन पर दिन बरसात को लेके यहाँ पे महंगाई बढ़ती जा रही है।